इंडिया में अगर तुम सड़क पर चलते किसी भी रैंडम बंदे से पूछोगे कि इंडिया के बाहर के तीन फुटबॉलर्स के नाम बताओ तो वो तुम्हें पहले दो नाम तो ronaldo और messi देगा, लेकिन इसका बहुत बड़ा चांस है कि उसका तीसरा नाम होगा
Safest option Neymar. No, no, Neymar look.
We have a picture.
Neymar, Neymar, Neymar.
Neymar da Silva Santos junior. Football ही नहीं बल्कि स्पोर्ट्स की हिस्ट्री का आज तक का सबसे महँगा खिलाड़ी, 222 मिलियन यूरोस यानी तकरीबन 2000 करोड़ रुपए। नेमार जूनियर के अभी के क्लब psg ने इतने में खरीदा था उसे बार्सिलोना से 2017 के अंदर, पर 2023 में यही क्लब इस प्लेयर को अपनी टीम से निकालने पर मजबूर है। तो ऐसा क्या हुआ कि messi और ronaldo के बाद फुटबॉल का सबसे मशहूर खिलाड़ी पिछले 25 सालों में ब्राजील की फुटबॉलिंग मिट्टी से निकला सबसे बड़ा टैलेंट एक्चुअली में अपने पोटेंशियल तक कभी पहुँच ही नहीं पाया? यही हम जानेंगे आज की इस वीडियो में, जब हम डालेंगे नजर नेमार जूनियर के अभी तक के करियर पर। नेमार का जन्म 5 फरवरी 1992 को हुआ था and he was born to play football. Neymar की फैमिली के अंदर फुटबॉल एक बहुत बड़ा कल्चर था। उसके फादर खुद एक फॉर्मर फुटबॉलर थे जिन्होंने आगे जाके नेमार जूनियर को उसके करियर के लिए काफी गाइडेंस दी और ना ही देते तो बढ़िया रहता। नेमार काफी यंग एज से ही फुटसाल और स्ट्रीट फुटबॉल के अंदर एनरोल्ड था। आज तक नेमार जूनियर के स्किल्स के अंदर, उसके प्लेइंग स्टाइल के अंदर तुम्हें एक फुटसाल प्लेयर का टच दिखेगा। 11 साल की उम्र में नेमार जूनियर अपनी फैमिली के साथ साओ विसेंटे शिफ्ट होता है, जिसके बाद वो वहां पे पोर्चुगीजा नाम के क्लब की यूथ टीम ज्वाइन करता है। एक साल के अंदर अंदर वो वापस से सैंटोस शिफ्ट होते हैं, जिसके बाद नेमार जूनियर सैंटोस नाम की एक टीम की यूथ टीम ज्वाइन करता है। नेमार जूनियर का अर्ली करियर ही इतनी बड़ी सक्सेस था जो हम में से ज्यादातर लोग तो सोच भी नहीं सकते। सैंटोस की यूथ टीम में साइन करने के बाद नेमार जूनियर ने सिर्फ 13 साल की उम्र में नाइकी के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट तक साइन कर लिया था। बस 14 साल की उम्र में नेमार जूनियर रियल मैड्रिड जैसे बड़े क्लब की यूथ टीम के ट्रायल्स देने गया था। लेकिन तब क्योंकि नेमार जूनियर की फैमिली को यह मानना था कि भाई हमारे लड़के को तो ब्राजील में ही रखो, ब्राजील में ही खिलाओ, ब्राजील में ही बढ़ाओ, तो उन्होंने तब रियल मैड्रिड की अकेडमी नहीं ज्वाइन करी थी। सिर्फ 16 साल की उम्र में नेमार जूनियर एक महीने के 1,25,000 ब्राजीलियन रियाल्स यानी तकरीबन पच्चीस हजार डॉलर्स यानी तकरीबन 20 लाख रुपए कमा रहा था 16 साल की उम्र में पर महीने के। बस इतने पैसे और शायद से मेरे घर वाले मेरी थोड़ी इज्जत करें। बस 17 साल की उम्र में नेमार जूनियर ने सैंटोस क्लब के साथ अपने प्रोफेशनल करियर की शुरुआत की और बस उसी के बाद से शुरू हो गई थी नेमार जूनियर की लाइफ में एक रोलर कोस्टर। सैंटोस के लिए खेलते हुए अपने पहले ही सीजन के अंदर नेमार जूनियर ने फर्स्ट 11 के अंदर बहुत आराम से जगह बना ली थी। अपने पहले ही सीजन में नेमार जूनियर ने 48 गेमों में 14 गोल स्कोर करे थे। बट नेमार का सबसे बड़ा अट्रैक्शन था उसकी ड्रिबलिंग, उसकी स्किल्स, एक ऐसी चीज जिसकी वजह से उसको रोनाल्डिनियो जैसे बड़े बड़े ब्राजीलियन लेजेंड से सिर्फ 17 साल की उम्र में कंपेयर करना शुरू हो गया था। अगले ही सीजन यानी 2010 में नेमार जूनियर सैंटोस के लिए खेलते हुए अपना सबसे बड़ा सीजन ड्रॉप करता है, जहां वो सिर्फ 60 अपीयरेंसेस के अंदर 42 गोल स्कोर करता है। इस एक सीजन के बाद क्लब के अंदर नेमार जूनियर की पॉपुलैरिटी इस हद तक बढ़ जाती है कि इस सीजन के दौरान जब प्लेयर यानी नेमार जूनियर और उस टीम के मैनेजर के बीच में एक डिस्प्यूट होता है और क्लब को एक्चुअली में दोनों में से किसी एक को चूज करना होता है, तो they end up sacking the manager. और दिसंबर 2010 के अंदर बस 18 साल की उम्र में नेमार जूनियर South American player of the year के अंदर थर्ड फिनिश करता है। ये वो साल था जब neymar के लिए यूरोप के बड़े बड़े क्लब्स इंटरेस्ट दिखाना शुरू करते हैं। वेस्ट हैम की 12 मिलियन और चेल्सी की 20 मिलियन की बिड सैंटोस क्लब रिजेक्ट कर देता है। और Neymar junior के फुटबॉल के वर्ल्ड के अंदर चर्चे इस हद तक बढ़ने लग जाते हैं कि इन्वेस्टमेंट कंपनीज जो कि यूजुअली दूसरी कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट करती है, वो Neymar junior के पांच परसेंट के सेलिंग राइट्स खरीदती है फॉर 1.5 मिलियन यूरोस। इतना ही नहीं भाई, बल्कि Neymar junior की खुद की फैमिली उसके स्पोर्टिंग राइट्स का 40% एक दूसरी स्पोर्टिंग कंपनी को बेचती है। एंड ऑफ कोर्स एक अर्ली करियर के अंदर ही Neymar junior का लाइफस्टाइल काफी कंफर्टेबल हो जाता है। अगले आने वाले दो साल यानी 2011-2012 Neymar junior ना ही सिर्फ स्टैटिस्टिकली पूरे वर्ल्ड को शॉक करता है, जहां पे 2011 के अंदर वो 47 गेम्स के अंदर 24 गोल स्कोर करता है और वही 2012 के अंदर वो 47 गेम्स के अंदर 43 गोल स्कोर करता है। बल्कि ये दोनों ही साल वो consecutively South American player of the year का अवार्ड जीतता है। एंड इनमें से एक नॉमिनेशन में तो ही actually stands above Ronaldinho. इन दो सालों में Neymar junior के लिए सबसे बड़ी हाईलाइट होती है जब वो सैंटोस को कोपा लिबर्टाडोरेस की चैंपियनशिप में लीड करता है। सैंटोस ये ट्रॉफी 1963 के बाद पहली बारी जीतती है, एक ऐसी ट्रॉफी जिनको उन्हें 1963 के अंदर पेले ने जितवाई थी। फ्लेमेंगो के अगेंस्ट अपने एक सोलो गोल के लिए उसे 2011 के अंदर पुस्कास अवार्ड भी मिलता है। और बस इसके बाद Neymar junior ये चीज क्लियर कर देता है कि he wants to play in Europe और उसका काम ब्राजील में अब यहीं पे खत्म हो चुका है। एंड इसके बाद आता है Neymar junior की स्टोरी का सबसे interesting step, his transfer to Barcelona. 27 मई 2013 को यह अनाउंस होता है कि बार्सिलोना Neymar junior को साइन कर रही है। सरप्राइजिंगली इस ट्रांसफर की कोई भी डिटेल आउट नहीं की जाती है। ये ट्रांसफर कितने में हो रहा है, Neymar junior को कितने पैसे मिल रहे हैं, क्लब को एग्जैक्टली कितने पैसे मिल रहे हैं, ये सारी चीजें किसी को नहीं बताई जाती, जिसकी वजह से मैड्रिड बेस्ड एक कंपनी एक्चुअली में इस ट्रांसफर के ऊपर इन्वेस्टिगेशन भी शुरू करती है। लेटर ऑन बार्सिलोना का तब का प्रेसिडेंट बार्तोमेउ ये चीज कंफर्म करता है कि ये ट्रांसफर 57.1 मिलियन के लिए हुआ था और Neymar junior का रिलीज क्लॉज 190 मिलियन यूरो होने वाला है। लेकिन जैसा मैंने तुम्हें बताया भाई, Neymar junior के लिए ट्रांसफर्स उसके पूरे करियर के अंदर एक रोलर कोस्टर राइड रहे हैं, क्योंकि मैड्रिड में हुई इन्वेस्टिगेशन से ये चीज पता लगती है कि Neymar junior का ट्रांसफर 86.2 मिलियन यूरोस का हुआ था और Neymar junior को खुद 40 मिलियन यूरो दिए गए थे इस ट्रांसफर के। 2014 में हुए वर्ल्ड कप के अंदर ब्राजील के लिए Neymar junior एक बहुत लीडिंग रोल निभाता है, जहां क्वार्टर फाइनल तक Neymar junior ना ही सिर्फ उस वक्त उस टूर्नामेंट का बेस्ट प्लेयर होता है, at the same time Neymar junior के साथ ब्राजील की टीम को इस टूर्नामेंट के फेवरेट टीम किया जाता है। कोलंबिया के साथ हो रहे क्वार्टर फाइनल के अंदर Neymar junior की पीठ के ऊपर जुआन कमीलो अपना गोडा मारता है, इस तरीके से कि Neymar junior की वर्टिब्रे टूट जाती है और उसका पूरा का पूरा वर्ल्ड कप उसे मिस करना पड़ जाता है। वो मैच तो ब्राजील किसी तरीके से जीत जाती है, लेकिन उसका आने वाला मैच सेमीफाइनल के अंदर ब्राजील <laughs> उनके साथ कुछ ऐसा होता है जो मैं तुम्हें बता नहीं पाऊंगा। लेकिन despite all this Neymar junior का बार्सिलोना के साथ उसका पहला सीजन एक ग्रेट सक्सेस होता है। Neymar junior सैंटोस की तरह ही काफी सीमलेसली बार्सिलोना के फर्स्ट 11 के अंदर बैठ जाता है। वो पेड्रो के एक रिप्लेसमेंट की तरह आता है। Not just that, he brings a complete different dynamism to the game. अपने पहले सीजन के अंदर 41 गेम्स के अंदर Neymar junior 15 गोल स्कोर करता है, जिसके अंदर वो एक champions league हैट्रिक भी स्कोर करता है अगेंस्ट सेल्टिक। लेकिन ये पहला सीजन तो Neymar junior के लिए बस बार्सिलोना के अंदर सेटल करने के लिए था। इसके बाद अपने सेकंड सीजन के अंदर Neymar junior अपने करियर का अभी तक का सबसे बड़ा सीजन ड्रॉप करता है। लुइस एनरिके मैनेजर के अंडर 2014-15 सीजन में बार्सिलोना की फेमस ट्रायो एमएसएन अपनी फुल पावर पर खेलती है और इसका सबसे बड़ा benefit without a doubt Neymar junior को मिलता है। champions league के क्वार्टर फाइनल्स के अंदर Neymar junior PSG के अगेंस्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट ब्रेक स्कोर करता है, जिसके बाद बार्सिलोना फेस करती है माइटी बायर्न म्यूनिक को। neymar ना ही बायर्न म्यूनिक के अगेंस्ट दो बहुत इंपॉर्टेंट गोल स्कोर करता है, वो champions league फाइनल के अंदर भी एक सीलिंग गोल स्कोर करके बार्सिलोना को champions league जिताता है। ये Neymar jr के करियर का सबसे बड़ा सीजन होता है। एमएसएन उस सीजन 122 गोल स्कोर करती है कलेक्टिवली, जो कि स्पेनिश फुटबॉल हिस्ट्री के किसी भी ट्रायो के लिए सबसे ज्यादा है। Neymar jr उस साल क्रिस्टियानो ronaldo और lionel messi के साथ champions league का जॉइंट टॉप स्कोरर भी होता है and at the same time वो उस सीजन के लिए बैलन डॉर के अंदर थर्ड फिनिश करता है बिहाइंड Messi एंड Ronaldo. उस सीजन के बाद ऑब्वियसली बार्सिलोना वो suppose to be the favourite for आने वाले हर champions league के लिए जब तक एमएसएन उनके पास है, but things start to go downward इसी सीजन के बाद से। 2015-16 सीजन के अंदर दो बार्सिलोना के साथ Neymar junior डोमेस्टिक डबल जीतता है एंड द फेमस एमएसएन अपना खुद का रिकॉर्ड तोड़ के उस साल 131 गोल स्कोर करती है कलेक्टिवली। इस सीजन Neymar jr Barcelona के लिए 49 गेम्स में 31 गोल स्कोर करता है, जो कि वंस अगेन काफी इंप्रेसिव होते हैं, लेकिन बार्सिलोना की champions league के अंदर जो सक्सेस नहीं आ पाती ना, वो अब टीम को थोड़ी चुभने लग जाती है। अगले सीजन भी बार्सिलोना champions league सक्सेस के अंदर नासफल होती है, एक ऐसा सीजन जिसके अंदर Neymar jr 45 गेम्स के अंदर 20 गोल स्कोर करता है, बट अनएक्सपेक्टेडली ये Neymar jr के लिए बार्सिलोना किट का लास्ट सीजन होता है, एक ऐसा सीजन जिसके अंदर बार्सिलोना की सबसे बड़ी हाईलाइट एक्चुअली में Neymar jr की हाईलाइट होती है। PSG को एक कमबैक के अंदर बार्सिलोना 6-1 हराती है, एक ऐसी गेम जिसका हीरो होता है Neymar jr. Neymar jr ना ही उस गेम के अंदर दो गोल स्कोर करता है, बल्कि लास्ट डाइंग मोमेंट्स के अंदर सर्जी रोबोटो को विनिंग गोल असिस्ट करता है। बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि जब बार्सिलोना ने ये गेम जीती थी ना, तो lionel messi की एक पिक वायरल हुई थी, जिसकी वजह से Neymar jr को ये फील हो सकता है कि मे बी वो बार्सिलोना के लिए कुछ भी कर दे, he would never come out of the shadow of Lionel Messi, and that is why he decided to leave Barcelona for world record transfer to PSG. Neymar jr 222 million euros के लिए PSG ज्वाइन करता है, एक ऐसा ट्रांसफर जो बार्सिलोना के लिए तो किसी भी हालत में सही नहीं जाता। लेकिन वंस अगेन Neymar jr का एक ट्रांसफर होता है और एक और लॉसूट। बार्सिलोना Neymar jr के ऊपर एक लॉसूट फाइल करती है, जिसके अकॉर्डिंग क्योंकि Neymar jr ने 2016 के अंदर एक कॉन्ट्रैक्ट रिन्यूअल साइन करा था, अब उसके टर्म्स के अकॉर्डिंग Neymar Jr owes Barcelona 8.5 million euros. And इतना ही नहीं, इस एक ट्रांसफर होने के बाद PSG के अगेंस्ट एफएफपी एलिगेशंस इन्वेस्टिगेशंस बैठती है, ला लीगा PSG के अगेंस्ट काफी सारी कंप्लेंट्स डालती है एंड ये एक ट्रांसफर फुटबॉल वर्ल्ड को एंटायरली चेंज कर देता है। लेकिन ऑन फील्ड Neymar jr के लिए चीजें काफी बदल जाती है। He becomes the number 10 यानी the main man for PSG alongside Kylian Mbappe and Cavani.
किलियन एम्बापे उस साल एक्चुअली में लोन से ज्वाइन करता है फ्रॉम मोनाको, जो कि अगले साल जाकर एक्चुअली में परमानेंट हो जाता है। Neymar junior अपने डेब्यू सीजन के अंदर PSG के साथ डोमेस्टिक ट्रेबल जीतता है। वो 30 गेमों के अंदर 28 गोल स्कोर करता है, which is a very impressive start एक नई टीम के साथ। लेकिन अगले ही सीजन शुरू हो जाती है भाई Neymar junior के करियर की सबसे बड़ी पनौती, जो कि है इंजरीज। Neymar junior अगले आने वाले दो सालों के अंदर 28 गेमों में 23 गोल और 27 गेमों में 19 गोल स्कोर करता है। बट मोस्ट इंपॉर्टेंटली वो इन दोनों ही सीजन के अंदर काफी सारी games majority in the Champions League miss करता है because of injuries. 2018-19 season के अंदर जब मैनचेस्टर यूनाइटेड फेमसली PSG को नॉकआउट करती है एक ऐसी गेम के अंदर जहां पे Neymar junior once again injury की वजह से प्रेजेंट नहीं था, तो उस गेम के बाद Neymar junior अपनी स्टोरी पे जाके UEFA and managers and referees के बारे में काफी ज्यादा कंप्लेन करता है, जिसके बाद उसको एक तीन मैच का बैन भी दे दिया जाता है। बट इसके बाद Neymar junior के लिए PSG का करियर एक काइंड ऑफ डाउन स्लोप पे चला जाता है। तो उसका नेक्स्ट सीजन कोविड की वजह से एक्चुअली में अबैंडन किया जाता है एंड लीग अ के चैंपियंस PSG को वापस से क्राउन किया जाता है because of their table position. Neymar junior अपने आने वाले दो सीजन के अंदर कुछ खास गोल स्कोर नहीं करता, एक के अंदर 17 एंड एक के अंदर 13। करंटली इस सीजन के अंदर भी Neymar junior के 29 अपीयरेंसेस के अंदर 18 goals and once again he has got injured season पूरा होने से पहले। 2021-22 सीजन के अंदर जिसकी शुरुआत के अंदर PSG Lionel Messi को भी साइन करती है और द फेमस MNM की शुरुआत होती है यहाँ से, तब बहुत कुछ डिपेंडेंट था Lionel Messi के साथ साथ Neymar junior के शोल्डर्स के ऊपर। बट क्योंकि इस ट्रायो के अंदर मोस्ट एविडेंटली सबसे ज़्यादा suffering player because of injuries at the same time tactics के अंदर Neymar junior होता है, उसको बहुत क्रिटिसिज्म मिलता है। दो Neymar junior का इंटरनेशनल करियर एक काफी रेप्यूटेबल स्टैट है जिसके अंदर उसने 124 गेम्स के अंदर 77 गोल स्कोर करे हैं। बट वंस अगेन ब्राजील के लिए भी Neymar junior को वो रिस्पेक्ट नहीं दी जाती जो मोस्ट प्रोबेबली वो डिजर्व करता है। Neymar junior के लिए ब्राजील के लिए भी अभी तक की सबसे बड़ी हाईलाइट वो होती है जब वो 2016 के अंदर रियो ओलंपिक्स के अंदर ब्राजील को गोल्ड मेडल के लिए लीड करता है। बट वंस अगेन 2018 एंड 2022 का एक failed world cup campaign, at the same time एक फेल्ड कोपा फाइनल भी Neymar junior के इंटरनेशनल करियर के ऊपर बहुत बड़े स्टेन्स है। लेकिन Neymar junior का पूरा का पूरा career from the very beginning to the end अभी तक बहुत सारी कंट्रोवर्सी से घिरा रहता है। मैच फिक्सिंग से लेके सेक्सुअल असॉल्ट के allegations, what not. At this point Neymar junior और PSG के बीच में भी फॉल आउट हो चुका है, एक ऐसे स्टेज पे जहां पे Neymar junior अगर PSG पे रुकना भी चाहे तो PSG के फैंस एंड क्लब खुद ही नहीं चाहता कि Neymar junior को वो अगले आने वाले सीजन के लिए अपनी टीम में रखे। दो इंग्लिश प्रीमियर लीग के काफी बड़े बड़े clubs like Manchester United, Chelsea, Newcastle actually में Neymar के अंदर बहुत ज्यादा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। बट तुम्हारे अकॉर्डिंग Neymar junior को अगर PSG से मूव आउट करना चाहिए तो कौन से क्लब में करना चाहिए? Neymar junior को Lionel Messi और क्रिस्टियानो Ronaldo के बाद फुटबॉल का सबसे बड़ा स्टार देखा जाता था एंड इवन टिल डेट उसकी पॉपुलैरिटी एक्चुअली में इस लेवल से कम नहीं है। बट ऑन फील्ड तुम्हारे अकॉर्डिंग ऐसा क्या था जो Neymar junior के अगेंस्ट चला गया? क्या वो उसका एटीट्यूड था जो कि उसको सैंटोस के टाइम से एक्चुअली में काफी ज्यादा ट्रबल्स के अंदर रखता हुआ आ रहा था? क्या वो सारी मनी माइंडेड ट्रिक्स थी जिसकी वजह से एक्चुअली में उसका जो PSG का ट्रांसफ़र था या फिर सॉरी बिजनेस डील्स थी, वो एक ना एक टाइम पे जाके बैकफायर हुई। या तुम बोलोगे उसका करियर का सबसे बड़ा कंसर्न जो कि रही है इंजरीज। एक बात की तो श्योरिटी है कि इस दुनिया में बहुत सारे फुटबॉल फैंस हैं जो neymar jr को आज भी वही इज्जत देते हैं जो प्रॉबेबली वो डिजर्व करता है, including me. I feel like Neymar Jr is one of the biggest talents the world of football has ever seen. मैं पर्सनली भाई neymar jr को जितनी बारी खेलता हुआ देखता हूँ मुझे बस मजा ही आता है भाई। That is all I need, enjoyment in football. And Neymar jr भी देख के तुम्हें ये लगेगा भाई कि he is enjoying what he is doing. लेकिन तुम मुझे अपने थॉट्स neymar jr के बारे में बताना जरूर मत भूलना भाई, ऑफ कोर्स। लेकिन तुम मुझे neymar jr के बारे में अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि ये चीज़ें तो काफ़ी ज़रूरी हो गई हैं आज के टाइम पे, है ना भाई। वैसे भी यूट्यूब मेरी ऐसी तैसी फेरने पे लगा हुआ है। बस इसी के साथ see you guys next time एक और डिफरेंट वीडियो के अंदर, hopefully something like this, something on a very different topic with a lot of details. Until then, peace out, stay safe, चक दे फट्टे।